ओन्लाइन एक्जाम होता है जैसे ससी हो गया रेलवे हो गया सब का यहीं पे कंड़क्ट किया करवाया जाता है यह देखे लिखा हुए ना पर्थ डिजिटल जोन और इसके बकल में देखिए ग्रोस हाई एबरिवान वेलकम बैक तो माई न्यू ब्लॉग तो आसा करती हूँ कि आप लोग दोहों की अच्छे होगे और अच्छे होने पुछाइए तो आज मैं आई हूँ धनवाद के कुशुम बिहार करगी एक जगा है तो यहीं पे एक पर्थ डिजिटल जोन है जो कि इसमें जितना भी ऑनलाइन एक्जाम होता है तो यहीं पे कंड़क्ट किया जट करवाया जाता है जैसे SST का हो रेलवे का हो या किसी भी टाइप पर एक्जाम हो तो यहीं से कंड़क्ट किया जाता है तो आज मैं यहीं पे आई हूँ और आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम स पुरपर्थ जो दिखाने वाली हूँ तो आप लोग इसी तरह लास्ट तक बने रहेगा तो आप लोगों को बहुत कुछ जाने को मिलेगा और बहुत कुछ पता चलेगा तो चलिए बिना देर किये हुए वीडियो को स्टाथ करते हैं तो गाईस जैसा की अगर लोकेशन का बात किया जाए तो देखिए ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये आपका चला जाएगा धनबाद स्टेशन की तरफ नीरापूर की तरफ जहां भी जाना हो तो ये रास्ता चला जाएगा और ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये और यहां देखिए यहां पर दिखा हुआ है पर्थ डिजिटल जोन तो पर्थ डिजिटल जोन यही पर है तो आप लोग इसी तरह हमारे वीडियो में बने दढ़िएगा तो आप लोगों को बहुत कुछ दिखाएगे इस देखिए एक इधर से भी रास्ता है तो आप लोग इधर से भी आ सकते हैं यह देखिए इधर से भी आ सकते हैं पर्थ डिडिक्टल डोन और इधर से जा भी सकते हैं देखिए जैसा कि यह जो आप देख रहे हैं चदर जैसा जो है यहाँ पर दरवाजा इसके अंदर जितने भी स्टूडेंट है सब यहीं पर वेट करते हैं जब टाइमिंग होता है तब यहाँ से सब कोई निकल के जाते हैं एक्जाम देने के लिए तो वेटिंग रूम समझ लिए तो यहीं पर जितने भी स्टूडेंट है इसी के अंदर सब कोई बैठते हैं और वेट करते हैं टाइमिंग का एक्जाम पर टाइमिंग का तो देखिए पर्थ डिजिटल जोन लिखा हुआ है तो यहीं पर है तो आप लोगों चलिए दिखाते हैं देखिए यह इधर साइड में आपका है पर्थ ढिजिटल जोन यही पर्थ डिजिटल जोन तो यहीं पे जितना भी ओनलाइन इग्जाम होता है जैसे SSC हो गया, रेलवे हो गया, सब का यहीं पर कंड़क्ट करवाया जाता है, यह देखे लिखा हुए ना, Perth Digital Zone, और इसके बगल में देखिए, Grossly, Verb है, Gym भी है, तो जितने भी स्टुडेंट है, सब यहीं पर आते हैं, एक्जाम देने के लिए, जो की कुश्यूम बिहार में है, तो यहीं पर होता है सब का एक्जाम, यह देख सकते हैं, तो आप लोग देख लीजिए, ताकि आप लोगों को कभी दिक्कत ना हो, अगर यहां पर आप लोगों को सेंटर कभी दिया जाए, तो यहीं पर आके दे सकते हैं, यह देखें, ज्यादा बड़ा तो नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक ठाक ही है, यह देखें, इसी को बोला जाता है, पुरा पर्थ डिजिटल जोन, तो गाइज, आसा करती हूँ कि आप लोगों को इस वीडियो के मार्धियम से, पूरा पता चला होगा, पर्थ डिजिटल जोन कहां पर है, और जैसा दिखता है, तो अजयसा कि आप लोगों को इस वीडियो में पूरा लोकेशन भी हम बता चुके हैं, तो अगर जिस किसी का भी यहाँ पे सेंटर वेगरा पड़ता है, तो आए यहाँ पे आप लोग आ सकते हैं, और एक्जाम वेगरा भी दे सकते हैं, तो जिस किसी को मेरा वीडियो पसंद आता है, तो प्रीज लाइक करें, सेयर करें और सब्सक्राइब करें, और आज का वीडियो यहीं तक खुटा है, और अब आप लोग से मिलती हैं, नेक्स्ट व्लोग,